S टीईटी परीक्षा 2019-20 में पूरे बिहार से जिस तरह की तस्वीरें आ रही है, तस्वीर डराने वाली है। हर जगह से प्रश्न पत्र लीक होने की बात सामने आ रही है। साथ में अभ्यर्थियों के साथ बड़ा मजाक हुआ। ऐसे में कई जगह पर परीक्षा कैंसिल की बात BSEB बोर्ड पटना कर रही है। आज के अखबार की आप खबर देख सकते हैं। राज्य भर की परीक्षा रद्द करने की मांग पर अड़ गई अभ्यर्थी, आरोप लगाया प्रश्न पत्र भी सील टूटी थी। पर क्या ये सही है कि जहाँ पे हंगामा होगा वहीं पे परीक्षा रद्द होगी? आप सोचें कि पूरे बिहार से परीक्षा में कदाचार की बड़ी तस्वीर सामने आई है। ऐसे में क्या दो चार सेंटर पर परीक्षा कैंसिल कर देने से, खाना पूर्ति कर देने से क्या ये इंसाफ होगा? BSEB बोर्ड पटना से आज ये सवाल पूछा जाएगा। ग्यारह बजे BSEB बोर्ड को ज्ञापन दिया जाएगा। ज्ञापन में हम ये मांग करेंगे, जब पूरे बिहार से परीक्षा में कदाचार की ऐसी तस्वीरें आ रही हैं जिसको देखने के बाद आम बिहारी की रूह कांप रही है और हर जगह से ऐसी तस्वीरें हैं। आप देख सकते हैं अभ्यर्थी को ज़मीन पर बिठाकर मजाक किया जा रहा है परीक्षा के नाम पर। ऐसी परीक्षा जहां पर आप देख सकते हैं सभी लोग आसपास खड़े हैं, मजाक हंसी हो रही है, लोग एक दूसरे से बात कर रहे हैं, भीड़ जमा है। क्या ऐसी परीक्षा कैंसिल नहीं होनी चाहिए? ये सवाल शिक्षा सुधार रोजगार के माध्यम से मैं नीरज आप सभी से पूछ रहा हूँ। साथ में BSEB बोर्ड से भी पूछ रहा हूँ कि जब ऐसी तस्वीरें हर जिले की हैं तो सिर्फ दो चार सेंटर पर ही परीक्षा क्यों कैंसिल हो, पूरी परीक्षा क्यों नहीं कैंसिल हो? आप समझ सकते हैं कि इस तरह के परीक्षा का क्या मतलब है। जब प्रश्न पत्र फटे हुए मिले, अभ्यर्थी बाहर इस तरह नजर आए तो ये परीक्षा नहीं, ये मजाक कहा जाएगा। ऐसे में आज प्रातः ग्यारह बजे BSEB बोर्ड को ज्ञापन सौंपा जाएगा शिक्षा सुधार रोजगार की तरफ से कि परीक्षा में जब इतनी बड़ी धांधली, आप देख सकते हैं मोबाइल फ़ोन लेकर खिड़की के सामने खड़े हैं अभ्यर्थी और बातचीत हो रही है, क्या ये परीक्षा सही है? ऐसे में क्यों परीक्षा कैंसिल ना हो पूरे बिहार का? आप ये भी देखें कि स्पेशल केबिन में अभ्यर्थी को क्वेश्चन पेपर भी दिया गया और बैठा कर कहा गया कि परीक्षा मोबाइल फ़ोन के साथ आप दें, ये कहाँ का इंसाफ है? और ये एक जगह की बात नहीं है, पूरे बिहार में ऐसी स्थिति है। और ऐसे में हम मांग करते हैं कि ये परीक्षा दोबारा ली जाए, परीक्षा कैंसिल हो, आउट ऑफ SYLLABUS क्वेश्चन अभ्यर्थियों को स्पेशल केबिन में परीक्षा देने को कहा जाता है और धांधली जोरों पर है। ऐसे में ये परीक्षा कैंसिल होनी चाहिए। BSEB बोर्ड से हम ये मांग करेंगे। आज प्रातः ग्यारह बजे इस संबंध में ज्ञापन सौंपा जाएगा BSEB बोर्ड को।
आप देख सकते हैं आज के अखबार की खबर, एन कॉलेज के अंदर हंगामा करने के बाद एस टीईटी की महिला अभ्यर्थियों ने बोरिंग रोड जाम कर हंगामा किया। सड़क पर बैठकर परीक्षा को रद्द करने की मांग करने लगी अभ्यर्थी। सड़क जाम की सूचना पर डीएसपी राजेश सिंह प्रभाकर दल बल के साथ मौके पर पहुंचे। इसके बाद परीक्षा रद्द होने की नोटिस जारी हुई। अभ्यर्थियों की मांग थी कि पूरे राज्य की परीक्षा रद्द की जाए और इस मांग में कहा गया कि प्रश्न पत्र फटा हुआ मिला है, टूटा हुआ सील है, ऐसे में एक जगह की परीक्षा कैंसिल करने से क्या होगा। प्रश्न पत्र जब लीक हो गया है तो एक जगह परीक्षा कैंसिल करने के बाद भी क्या ये इंसाफ हो पाएगा। आप सोचें कि खानापूर्ति की गई एक दो जगह परीक्षा कैंसिल करके, पर वहाँ से जो प्रश्न पत्र लीक हुआ वो कहाँ कहाँ पहुँचा होगा और पूरे राज्य में व्यापक पैमाने पर कदाचार हुआ है। ऐसे में परीक्षा क्यों नहीं पूरे राज्य की कैंसिल हो, ऐसी बात की गई है अभ्यर्थियों के द्वारा और आज के अखबार में ये खबर है। ऐसे में पटना के एन कॉलेज में परीक्षा कैंसिल होने की बात आपके स्क्रीन पर है। पटना, मुजफ्फरपुर और कई अन्य जिलों के सेंटरों पर परीक्षा कैंसिल होने की खबर है। और आप समझ सकते हैं कि परीक्षा इतनी विलंब से शुरू हुई कि संध्या के सात बजने की बात भी इस अखबार की खबर में आप देख सकते हैं। लिखा है कि परीक्षा जिस वक्त से शुरू होगी उस वक्त से पूरा समय दिया जाएगा, ये कहा गया, सात भी बज सकता है। ऐसे में आप खबर देखें, खबर में लिखा है कि अभ्यर्थियों का ये भी आरोप है कि प्रश्न पत्र लीक हुआ है। अभ्यर्थियों का आरोप है कि पेपर पहले से लीक हुआ था। एन कॉलेज में ही कुछ ब्लॉक में परीक्षा चल रही थी, कुछ ब्लॉक में प्रश्न पत्र एवं ओएमआर सीट नहीं मिला था। एसटीईटी की परीक्षा देने के लिए अभ्यर्थी गुजरात, अहमदाबाद और कई शहरों से आए हैं इस परीक्षा में शामिल होने के लिए। पैसे और समय दोनों की बर्बादी की बात महिला अभ्यर्थी कह रही थी और रो भी रही थी। हालांकि इन सभी आरोपों पर बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने कहा कि यह बिल्कुल ही निराधार बात है, कड़ाई को लेकर अभ्यर्थियों में हंगामा है। आप समझ सकते हैं जब वीडियो वायरल हो रहा है हर जगह का, आराम से अभ्यर्थी खुले मैदान में बैठ के परीक्षा दे रहे हैं, एक ये तो बहुत बड़ी कड़ाई की बात आनंद किशोर कह रहे हैं। ऐसी कड़ाई तो पूरे भारत के परीक्षा में कहीं नहीं हुई होगी और वीडियो आपने देखा ही है। ऐसे में किस कड़ाई की बात करते हैं आनंद किशोर, ये आप और हम बखूबी समझ सकते हैं। अभ्यर्थियों ने प्रश्न पत्र और अटेंडेंस ओएमआर फाड़ा। देर से परीक्षा शुरू होने से गुस्साए अभ्यर्थियों ने प्रश्न पत्र ओएमआर अटेंडेंस सीट को फाड़ डाला। साइंस ब्लॉक में शुरू हुआ हंगामा और शताब्दी भवन होते हुए एडमिन ब्लॉक तक पहुंच गया। दोपहर से शाम तक एन कॉलेज में हंगामा, परीक्षा नियंत्रक एवं अधिकारी के बीच बहस। सिटी मजिस्ट्रेट के सामने ही परीक्षा नियंत्रक और प्रश्न पत्र लेकर पहुंचे अधिकारी के बीच बहस हुई। प्रश्न पत्र लेकर पहुंचे अधिकारी का कहना था कि एक तीस बजे प्रश्न पत्र रिसीव किया गया, जबकि परीक्षा नियंत्रक ने कहा कि एक पैंतालीस में प्रश्न पत्र आया है। परीक्षा दो बजे से शुरू होनी थी, इसके बाद अरेंज करने में वक्त लगा। इसके अलावा ओएमआर सीट भी सीरियल अरेंज नहीं था, जिससे अभ्यर्थियों को समय पर ओएमआर नहीं मिल पा रहा था। आप समझ सकते हैं कि इस परीक्षा में सबसे बड़ी धांधली तो ये होती है कि प्रश्न पत्र जब लेट मिलता है तो अभ्यर्थियों को मनाने के लिए पहले कहा जाता है कि आपको अतिरिक्त समय दिया जाएगा, और उसके बाद जब अंतिम समय आता है तो अपने पर पड़ते देख प्रश्न पत्र ओएमआर सीट छीनने की बात सामने आती है और कहा जाता है कि हम कुछ नहीं जानते, मजिस्ट्रेट साहब आएंगे, हम फंस जाएंगे, आप जमा कीजिए, आप एक घंटा परीक्षा दिए उससे कोई मतलब नहीं है, हमने खाना पूर्ति कर दी है। ये कहाँ का इंसाफ है? और बिहार बोर्ड के आनंद किशोर क्या ये इंसाफ कर रहे हैं आम बिहारी अभ्यर्थियों के साथ? ये बड़ा सवाल हम उनसे पूछते हैं। ऐसे में अन्य अखबार की खबर आप देख लें, लिखा है कि SYLLABUS से बाहर सवाल पूछे जाने की बात निराधार है। कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए जैमर भी लगाए गए थे। कुछ केंद्रों पर प्रश्न पत्र पाँच से दस मिनट देरी से पहुंचे, अतिरिक्त समय दिया गया है। ये सब बात आनंद किशोर के द्वारा कही गई है, पर क्या ये सही है? कदाचार की जो तस्वीर सामने आ रही है पूरे बिहार से, उसको देखने के बाद आनंद किशोर जी ने ये जो बड़ा बयान दिया है, क्या आप उससे सहमत हैं? कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। ऐसे में हिंदुस्तान अखबार की खबर आपके स्क्रीन पर है। एन कॉलेज समेत चार केंद्रों पर परीक्षा रद्द हुई, ये खबर है। और नौ साल बाद ली गई माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा मंगलवार को संपन्न हुई। देर शाम परीक्षा शुरू होने पर प्रदेश में कई केंद्रों पर परीक्षार्थियों ने हंगामा किया। चार केंद्रों की परीक्षा रद्द की गई है। बिहार बोर्ड आनंद किशोर बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने संबंधित जिलों के जिलाधिकारी की संतुष्टि पर एलपी शाही कॉलेज मुजफ्फरपुर, महेंद्र महिला कॉलेज गोपालगंज और आरएम कॉलेज सहरसा केंद्रों की पहली पाली की परीक्षा रद्द कर दी। वहीं एन कॉलेज पटना केंद्र की दूसरी पाली की परीक्षा रद्द की गई है। परीक्षा समाप्त होने के बाद बिहार बोर्ड कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कि पेपर लीक की अफवाह फैली, विषय के बाहर से सवाल पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि सवाल विषय से संबंधित नहीं थे, परीक्षार्थियों का आरोप निराधार है।
जिन केंद्रों पर परीक्षा कैंसिल हुई है उस संबंध में कहा गया कि फरवरी के अंतिम सप्ताह में ली जाएगी परीक्षा, रद्द होने से 4500 अभ्यर्थी दोबारा परीक्षा देंगे। पर क्या ये सिर्फ 4500 अभ्यर्थी की बात है या पूरे बिहार की बात है? वीडियो फुटेज आपने देख लिया है कि क्या कदाचार हुआ है। आउट ऑफ SYLLABUS प्रश्न की बात छोड़ दीजिए, जब परीक्षा में इतना कदाचार और धांधली हुई है तो ऐसे में परीक्षा रद्द होनी ही चाहिए। आज इस संबंध में शिक्षा सुधार रोजगार के बैनर तले हम BSEB बोर्ड पहुंचेंगे और BSEB बोर्ड के अध्यक्ष को ज्ञापन देंगे कि वीडियो फुटेज के आधार पर आप देखें कि हर जगह से कदाचार की खबर है, ऐसे में परीक्षा रद्द होनी चाहिए। दोबारा परीक्षा सिर्फ दो चार केंद्रों की नहीं, पूरे बिहार की दोबारा परीक्षा ली जानी चाहिए। अगर आनंद किशोर इस बात को नहीं समझेंगे, इस कदाचार को नकारेंगे, तो पटना हाईकोर्ट में इस संबंध में एक जनहित याचिका दायर की जाएगी कि परीक्षा में धांधली हुई, दोबारा परीक्षा ली जाए। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ, बने रहिए हमारे साथ।